हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे Artcam के बारे में, ठीक है। Artcam क्या है, इसका इंटरफेस ओपन करने पे कैसा आता है, इसका बेसिक इंट्रोडक्शन देखेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले सबसे पहले मैं बता दूं, मेरे पास Artcam दो टू थाउजेंड एटीन है। इसको मैं ओपन कर ले ओपन करता हूँ। Artcam जो software है ना, ये Autocad 3D designing या 2D designing के लिए यूज करते हैं। बेसिकली इस software का यूज सीएनसी के सीएनसी जो मशीन होता है उसका टूल पाथ बनाने या फिर सीएनसी कटिंग के लिए, डिजाइनिंग के लिए यूज करते हैं। अब देखिए, जैसे ही हम Artcam 2018 को ऑन करते हैं तो ऐसा हमको इंटरफेस दिखता है, ठीक है। इसमें अलग-अलग ऊपर फाइल, एडिट, व्यू, मॉडल, ये सब का ऑप्शन होता है। और यहाँ पे आपको सामने में दिखता है न्यू मॉडल, पहला आता है न्यू मॉडल, उसके बाद न्यू प्रोजेक्ट ओपन का ऑप्शन, ठीक है। तो न्यू मॉडल में होता है, हम जैसे न्यू मॉडल पे क्लिक करेंगे तो हमको कोई भी जो भी मॉडल होता है डायरेक्ट उसका वो डायमेंशन पूछता है कि आप कितना साइज का मटेरियल लेना चाहते हैं, ठीक है। हम इसमें यहाँ पे बताएंगे कि हम इतने साइज का मटेरियल लेके उस पर डिज़ाइन बनाना चाहते हैं। तो ये एक्स एक्सिस, ये मैं विड्थ जो लिखा हुआ है, विड्थ ऑफ एक्स, मतलब ये मशीन का हमारा एक्स डायरेक्शन यहाँ पे बताता है, और हाइट वाई जो लिखा होता है वो मशीन का हमारा वाई डायरेक्शन बताता है, ठीक है। और यहाँ पे रिजोल्यूशन होता है, हमको मतलब अपने जो क्वालिटी है, डिस्प्ले का जो क्वालिटी है उसके अनुसार रिजोल्यूशन अपना बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं, ठीक है। तो नॉर्मल जो भी होता है बाय डिफ़ॉल्ट इसको रहने देते हैं, उसमें ज़्यादा छेड़छाड़ करने का ज़रूरत नहीं रहता है हमें। बाकी है इधर यूनिट्स, यहाँ इसके नीचे आते हैं तो हमें यूनिट्स वाला ऑप्शन मिलता है। इसमें यदि हमारा यदि मशीन जो है एम एम में काम कर रहा होता है तो हम कोई भी डिज़ाइन वगैरह बनाएंगे तो हम एम एम में बनाएंगे, ठीक है। और यदि हमारा मशीन इंचेज में काम करता है तो हम जब डिज़ाइन बनाएंगे तो इंचेज में बनाएंगे, ठीक है। यहाँ पे हमको ऑप्शन मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पे हमको ओरिजिन पोजीशन सेट करने का भी ऑप्शन मिल जाता है। ये जो यहाँ पे जो है पोजीशन, इसको लेफ्ट बॉटम कॉर्नर बोलते हैं। हम जो भी नॉर्मल मशीन आते हैं सीएनसी, उसमें जो ओरिजिन जो से, सेट करना होता है लेफ्ट बॉटम पोजीशन पे ही कर सकते हैं, करना होता है। मतलब ऐसा ज़रूरी नहीं कि हमेशा यही हो, आप चाहें तो यहाँ पे भी कर सकते हैं, टॉप बॉटम टॉप में भी कर सकते हैं, यहाँ भी कर सकते हैं, आपका इच्छा के अनुसार है कि आप कहाँ करना चाहते हैं। लोग लोग ज़्यादातर लेफ्ट बॉटम ही करते हैं, आप चाहें तो राइट बॉटम भी कर सकते हैं। उसके बाद इसको इसके बाद इसको हटा देते हैं। इसके बाद हमको ऑप्शन मिलता है न्यू प्रोजेक्ट का। न्यू प्रोजेक्ट में हम अलग-अलग टाइप के डिजाइन, जैसे कि हमको थ्री डी यदि रोटरी मॉडल बनाने हो, चाहे कोई भी और मॉडल नया बनाना हो, तो उसके लिए हम थ्री डी मॉडल बनाने डिजाइन करने के लिए हम न्यू प्रोजेक्ट का यूज करते हैं, ठीक है। उसके बाद मेरे को ऑप्शन मिलता है ओपन का। ये ओपन यहाँ पे होता है, हम जो भी पहले से फाइल बना चुके हैं, चाहे जो भी हमारे पास फाइल अवेलेबल है, उसको यहाँ पे क्लिक कर, जैसे ही क्लिक करेंगे एक पॉपअप ऑन होगा, वहाँ पे आपको दिख जाएगा जो, जो भी आपके पास पहले से मॉडल होगा उसको आप यहाँ से सेलेक्ट करके ला सकते, ओपन पे क्लिक करके यहाँ पे डायरेक्ट ओपन कर सकते हैं और उस पर काम कर सकते हैं, ठीक। इसके बाद आपको नीचे यहाँ पे दिखता है रिसेंट मॉडल, मतलब हम जो अभी तुरंत इससे मतलब पहले कुछ काम कर चुके हैं मतलब मॉडल पे, तो वो चाहे जो तुरंत मॉडल पे काम करने के बाद सेव किए हुए हैं तो वो यहाँ पे दिखता है रिसेंट मॉडल में। जैसे मैं अभी यहाँ पे हम बेड वन पे काम किए हुए हैं उसको सेव किए हुए तो यहाँ पे दिख रहा है। मौर्यवंशी भवन पे इससे पहले काम किए थे तो वो दिख रहा है, ऐसे जो भी है। उसके बाद इस साइड में आपको ऑप्शन देखने को मिलता है रिसेंट रिसेंट मॉडल के नीचे सेटिंग का ऑप्शन आता है, ठीक है। यहाँ पे हम लोग सेटिंग्स में बहुत सा ऑप्शन आता है, इसमें से हम सब अपना सेटिंग्स कर सकते हैं। उसके नीचे यहाँ पे हेल्प का ऑप्शन आता है, जैसे में हमको इसके ऑटोडेस्क के बारे में या Artcam के बारे में जो भी जानना हो, कोई हमको दिक्कत आ रहा है तो हम यहाँ से हेल्प से जाके यहाँ से ट्यूटोरियल जैसे नॉलेज हो गए, मतलब इंटरनेट पे जो भी इससे हेल्प हो सके वहाँ से ले सकते हैं। ट्यूटोरियल्स हमको चाहिए Artcam से रिलेटेड वो मिल जाएगा यहाँ पे। डॉक्यूमेंटेशन चाहिए कि हम Artcam क्या क्या है कैसे है, तो यहाँ से डॉक्यूमेंटेशन में आके हम वहाँ से देख सकते हैं। इसमें Artcam में क्या न्यू ऐड हुआ है वो यहाँ से देख सकते हैं कि यहाँ, और इसके बाद यहाँ से स्टार्ट कर सकते हैं। गेटिंग स्टार्ट कैसे करना है, कैसे बनाना है, हम गेटिंग स्टार्ट से भी देख सकते हैं। और ये जो Artcam है, Artcam 2018, ये हम लोग का सबसे लेटेस्ट वर्जन है, ठीक है। इससे पहले दो टू थाउजेंड सेवनटीन, ट्वेल्व और नाइन बहुत सारा वर्जन है, ये सबसे लेटेस्ट वर्जन है। इसके बाद जो कंपनी है इसको अपडेट इसका लाना बंद कर दी है, मतलब हम इसीलिए इसको 2018 पे वीडियो बना रहे हैं, ठीक है। अब इसके बाद इसका वर्जन आना तो बंद हो गया है, अब शायद ही उम्मीद है कि इसका आगे का वर्जन आए, ठीक है। तो अब इसके बाद यहाँ से सब देखिए, तो हम एक मॉडल, नया मॉडल लेते हैं। जैसे हम न्यू मॉडल जैसे ही क्रिएट करना चाहते हैं तो यहाँ पे मतलब हम कोई ले लेते हैं हंड्रेड बाई हंड्रेड का एक हम साइज़ का एक मॉडल ले लेते हैं, ठीक है। हंड्रेड एम एम मतलब चार इंच के करीब होता है। ओके पे क्लिक करते हैं। ओके पे जैसे ही क्लिक करेंगे ये ओपन होने लगता है। देखिए ओपन होने के बाद ऐसा दिखता है। तो आपको इधर जो ऑप्शन मिलते हैं फाइल वगैरह के, यहाँ पे सेव करने का, एडिट का, व्यू का, मॉडल का, यहाँ सब ऑप्शन यहाँ पे दिख जाते हैं। और उसी में उन्हीं ऑप्शंस में यहाँ पे कुछ जो ज़्यादा ज़रूरी ऑप्शन होते हैं, यहाँ पे सब ऑप्शन मिल जाएगा ऊपर आपको। यहाँ पे उसी में से जो ज़्यादा ज़रूरी ऑप्शन हैं यहाँ पे आपको दिख रहे हैं सामने में, ये जो ऑप्शन है, ठीक है। यहाँ पे जो ऑप्शन है ये टूल्स है, टूल वगैरह हैं, जैसे मैं हमको इसको सिलेक्ट टूल है मेरा, इसको इस पर टिक करके हम किसी भी चीज़ को सिलेक्ट कर सकते हैं। एडिटिंग टूल है, ये मेरा पेंट टूल कलर फिल करने के लिए है, एक मेजरमेंट टूल है। इधर आप कोई भी आपको रेक्टेंगल, सर्कल, और पॉली लाइन ये सब बनाना है या आपको कोई टेक्स्ट लिखना है तो यहाँ से हम सब कर सकते हैं, ठीक। और इधर आपको यहाँ पे फाइल, ओपन फाइल का यहाँ से भी ऑप्शन मिल जाता है। और सेव करने के लिए यदि कोई मॉडल बना है उसको सेव करना चाहते हैं तो यहाँ से भी ऑप्शन मिल जाते हैं सेव करने का। ये मेरा ट्विंडल होता है, इस पर क्लिक करके हम इस मॉडल को घुमा के अलग अलग एंगल से देख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे ऑप्शन, यहाँ पे व्यू का भी ऑप्शन होता है। यहाँ पे जैसे मैं पहले हम टू डी व्यू में देखेंगे तो बिल्कुल मतलब एक्स और वाई एक्सिस सिर्फ दो एक्सिस में दिखेगा टू डी व्यू, इसमें जेड एक्सिस नहीं दिखेगा, ठीक है। और टू डी व्यू होता है मेरा, और ये होता है मेरा three D view. Three D view में एक्स वाई जेड तीनों एक्सिस दिखेंगे। और यहाँ पे अलग अलग एंगल से भी देख सकते हैं, जैसे ये मेरा टॉप व्यू है, ठीक है। और उसके बाद मेरा साइड व्यू है, साइड व्यू में कुछ नहीं हम डिजाइन बनाए इसलिए साइड व्यू से कुछ दिख नहीं रहा है। और यहाँ से मेरा है आइसोमेट्रिक व्यू, ठीक है। यहाँ से आइसोमेट्रिक व्यू में भी हम देख सकते हैं, मतलब हर एक एंगल से। आइसोमेट्रिक व्यू का मतलब होता है हर एक एंगल से दिखेगा आपको। और यहाँ पे अब प्रोजेक्ट का ऑप्शन मिलता है इस साइड। प्रोजेक्ट में होता है हम कोई वेक्टर्स बनाए हैं, यहाँ पे वेक्टर्स मिलते हैं, मतलब जो भी हम वेक्टर्स बनाए रहेंगे, जैसे हम यहाँ पे एक रेक्टेंगल बना रहे हैं, बना देते हैं पहले, यहाँ पे एक रेक्टेंगल टूल पे जाते हैं, उसके बाद क्लिक करके हम एक रेक्टेंगल बना लेते हैं, क्रिएट करते हैं, तो रेक्टेंगल मेरा बन गया। अब सेलेक्ट टूल पे फिर से जाएंगे। अब देखिए यहाँ पे वेक्टर्स, हम जितने भी वेक्टर्स बनाए रहेंगे यहाँ पे दिख जाते हैं, देखिए डिफ़ॉल्ट लेयर पे हम बनाए हैं जितना भी जो भी होता है। और बिट बिट मैप्स में होते हैं जो टू डी हम बनाएंगे, टू डी में जो काम करेंगे तो वो बिट मैप में दिखेंगे। और फ्रंट रिलीफ में होता है जो थ्री डी मॉडल होता है, उसका जो थ्री डी मॉडल हम कोई डिजाइन बनाएंगे तो वो हमारा सब फ्रंट रिलीफ में दिखते हैं। और बैक रिलीफ मतलब मेरा जो पीछे का पोजीशन होता है, रिलीफ जो रहेगा, जो थ्री डिजाइन रहेगा उसके पीछे जो भी रहेगा उसको हम लोग बोलते हैं बैक रिलीफ, ठीक है। क्लिप आर्ट होते हैं, क्लिप आर्ट में हम ये कर सकते हैं कि मतलब कोई भी थ्री डी मॉडल बनाए हैं उसको हमको रिसाइज करना है तो क्लिप आर्ट पे क्लिक करके ही हम लोग रिसाइज करते हैं, ठीक। और यहाँ पे टूल पाथ का ऑप्शन होता है कि टूल पाथ में हमको टू डी टूल पाथ बनाना है, थ्री डी टूल पाथ बनाना है, ये सब यहाँ पे ऑप्शन मिल जाते हैं, सिमुलेशन करना है जो भी है। और सेम यही सब ऑप्शन यहाँ से भी आपको मिल जाते हैं। यहाँ पे फाइल्स में आइएगा, देखिए फाइल्स में न्यू का ऑप्शन मिल रहा है, ओपन का, क्लोज मॉडल, सेव का, यही सब ऑप्शन यहाँ पे भी मिल जाते हैं। यहाँ पे एडिट का भी ऑप्शन मिल जाता है। एडिट में आपको कट, कॉपी, पेस्ट यहाँ से जो भी करना है यहाँ से भी कर सकते हैं, और डायरेक्टली यहाँ से भी राइट क्लिक करने पे आपको कट, कॉपी, पेस्ट का ऑप्शन मिल जाते हैं। और यहाँ से भी आप आके सेम काम कर सकते हैं। यहाँ पे भी देखिए सिलेक्ट टूल यहाँ पे भी है, ट्रांसफॉर्म टूल यहाँ पे है, मिरर टूल, इधर जो आपको टूल दिख रहा है मिरर टूल है, ये सब ऑप्शन यहाँ से भी आपको मिल सकते हैं। अब व्यू, व्यू है अलग, मतलब हमको देखना है अलग अलग व्यू, तो हम यहाँ से देख सकते हैं two D view, three D view यहाँ से भी कर सकते हैं। और सेम चीज़ यहाँ पे भी है, two D view, three D view यहाँ पे जो है, और यहाँ पे two D three D view आपको दिख रहा है, वही काम यहाँ से भी आप देख सकते हैं। यहाँ पे मॉडल आता है, मॉडल का अब जैसे मैं यहाँ पे लाइट या मटेरियल सेटअप्स होते हैं, यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं।
इसको जो सेटअप करने का है, जैसे में हम कोई इसमें चेंज करना चाहते हैं, बॉर्डर ऐड करना चाहते हैं, इसका साइज डालना चाहते हैं, पोजीशन डालना चाहते हैं, ठीक है। और ग्रे स्केल इमेजेज हम जो क्रिएट करना चाहते हैं तो यहाँ से हम लोग कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए मेजरमेंट टूल भी मिल जाते हैं मॉडल्स में। और वेक्टर्स में आते हैं, हमको कोई चीज़ इंपोर्ट करना है, कोई भी मॉडल वगैरह इंपोर्ट करना है तो हम लोग यहाँ से वेक्टर्स में आके इंपोर्ट कर सकते हैं। कोई भी लाइब्रेरी इंपोर्ट करना है तो यहाँ से कर सकते हैं। और ज्वाइन, इस ज्वाइन, क्लोज, क्रिएट का ये सब ऑप्शन होता है, यहाँ से भी हम लोग करते हैं। यही ऑप्शन साइड में से भी आपको मिल जाते हैं। जैसे नोड एडिटिंग का ऑप्शन है, यहाँ पे भी है, फिलेट है, ट्रिम का है, ट्रिम का ऑप्शन देखिए यहाँ पे आपको ट्रिम का ऑप्शन दिए हुए यहाँ पे मिल जाता है। ऑफसेट, यहाँ पे बीट मैप, वेक्टर, ये सब जितने भी ऑप्शन है यहाँ ऊपर भी आपको मिल जाते हैं देखने। और बिटमैप में, बिटमैप में जो है यहाँ पे ड्रॉ करने के अलग अलग टूल्स दिए हुए हैं, पेंट करने के, कलर करने के, जो भी है। आगे के वीडियो में हम देखेंगे कि इसका यूज, यूज कैसे करते हैं। अभी के वीडियो में हम सिर्फ इंट्रोडक्शन देख रहे हैं कि क्या होता क्या है। अब यहाँ पे रिलीफ में आते हैं, हमको कोई भी 3D मॉडल यदि इंपोर्ट करना होता है तो यहाँ से हम लोग रिलीफ में आके three D import three D model में आके हम लोग इंपोर्ट करते हैं। उसके बाद क्लिप आर्ट लाइब्रेरी यहाँ से भी देखने को मिलता है और यहाँ से भी डायरेक्ट क्लिप आर्ट लाइब्रेरी में आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ से भी आप कोई भी लाइब्रेरी में आपका 3D डिजाइन है वो डायरेक्टली इंपोर्ट कर सकते हैं आप। अब टूल पाथ में आते हैं, जो भी three D tool, three D two, two D tool path बनाने का जो यहाँ पे ऑप्शन होते हैं यहाँ से भी आपको मिल जाएंगे। टूल पाथ में आएंगे, यहाँ पे भी ऑप्शन मिल जाते हैं। टूल पाथ को सेव करना है, सब जो भी ऑप्शन है, सिमुलेशन, टूल पाथ ड्राइंग, ये सब मिल जाते हैं यहाँ से ऑप्शन में। उसके बाद आपको 3D प्रिंटिंग आता है। यदि आप थ्री डी इससे 3D प्रिंटर्स का काम करवाना चाहते हैं, कोई भी डिजाइन बनाते हैं 3D प्रिंटर्स के लिए, ये तो जनरली ये जो software है वो CNC machine design मतलब कट करने के लिए, डिजाइन करने के लिए है। यदि आप चाहते हैं 3D प्रिंटर्स से भी इस पर टूल पाथ बनाने के लिए तो 3D प्रिंटर्स पे भी आप काम कर सकते हैं इससे software से। और यहाँ पे आपको विंडोज का ऑप्शन मिलता है, इसमें आपको जो भी है आपको यहाँ पे सेटिंग्स का ऑप्शन मिल जाता है कि यहाँ पे आप टाइल है वर्टिकली हॉरिजॉन्टली अपने, अपने software को कैसे सेटअप करना चाहते हैं, यहाँ से ऑप्शन आपको मिल जाता है। लेआउट में भी आपको अलग-अलग सेव करने का तरीके मिल जाते हैं। और यहाँ से आपको tool bar and docking windows में एक इसका यूज पड़ता है। यहाँ से जब आपका ये प्रोजेक्ट फाइल कभी कट हो जाता है, मतलब गलती से कभी कट हो गया तो आपको प्रोजेक्ट फाइल हट जाता है, तो उसको यहाँ से हम ला सकते हैं। विंडोज में आइएगा, tool bar and docking windows में, यहाँ पे आने के बाद आपको नीचे यहाँ पे ऑप्शन मिलता है प्रोजेक्ट का, आप यहाँ पे क्लिक करिएगा, ये पुनः वापस आ जाता है। इसके बाद आपको ये सारे टूल का यूज करना हम लोग देखेंगे अगले वीडियो में। अभी तो नॉर्मल हम जान लिए कि टूल क्या होता है, जैसे में शेप एडिटर है, यहाँ पे टर्न का, 3D ब्लेंड, ये सब अलग-अलग टूल्स हैं जिनका हम लोग आने वाले वीडियोज में यूज करेंगे और देखेंगे कि कैसे काम करता है। ठीक है, आज के वीडियो में हम लोग इस, इस, इसका इंट्रोडक्शन देखें कि Artcam होता क्या है और एक मतलब इसका इंटरफेस हम ओपन करते हैं तो इंटरफेस इसका कैसा दिखता है। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही, इसके आगे का नेक्स्ट वीडियो हम देखेंगे। यदि वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।